Metaverse दो शब्दों से मिलकर बना है। एक है मेटा और दूसरा है वर्स। यहाँ मेटा यानी बियॉन्ड, जहाँ हम नहीं सोच सकते हैं। वही दूसरा है वर्स यानी यूनिवर्स, जो आप देख रहे हैं। इसी प्रकार Metaverse का अर्थ है एक ऐसे दुनिया जो हमारे सोच से परे है, हमारे सोच से भी आगे है। Metaverse भविष्य की एक टेक्नोलॉजी है जिससे हमारी रियल वर्ल्ड और वर्चुअल वर्ल्ड एक दूसरे से कनेक्ट हो जाएगी और हम रियल वर्ल्ड में होते हुए वर्चुअल वर्ल्ड में जी सकते हैं। Metaverse में हमारे फिजिकल वर्ल्ड, ऑगमेंटेड रियलिटी और वर्चुअल रियलिटी को मिलके एक ऐसा डिजिटल वर्ल्ड बनाया जाएगा जहां हम घूम सकते हैं, लोगों से आमने सामने बातें कर सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं आदि। Metaverse भविष्य की एक टेक्नोलॉजी है जिससे हमारी रियल वर्ल्ड और वर्चुअल वर्ल्ड एक दूसरे से कनेक्ट हो जाएगी और हम रियल वर्ल्ड में होते हुए वर्चुअल वर्ल्ड में जी सकते हैं। जैसे अभी आप अपने दोस्तों के साथ वीडियो कॉल पे बात करते हैं तो आप अपने दोस्तों को वीडियो में देख सकते हैं, पर Metaverse में आप अपने दोस्तों से दूर होकर भी एक दूसरे को आमने सामने देख पाओगे, उनके साथ बैठ के बात कर सकते हैं, उन्हें छू सकते हैं, हाथ मिला सकते हैं, गले लगा सकते हैं। यानी आपके बीच की रियल वर्ल्ड की दूरी वर्चुअल वर्ल्ड खत्म कर देगी। आप और आपके दोस्त रियल वर्ल्ड में तो एक दूसरे से काफी दूर होंगे, पर वर्चुअल वर्ल्ड में एक दूसरे के आमने सामने होंगे। Metaverse एक तरह की वर्चुअल वर्ल्ड यानी आभासी दुनिया होगी। यहाँ आप अपनी एक अलग वर्चुअल आइडेंटिटी के साथ डिजिटल वर्ल्ड में एंटर कर सकते हैं। जैसे BGMI या फ्री फायर गेम्स में एक पूरा वर्चुअल वर्ल्ड होता है जिसमें हमारा अपना एक वर्चुअल कैरेक्टर होता है, जिसका एक वर्चुअल आइडेंटिटी यानी एक वर्चुअल नेम होता है, और हम उस वर्चुअल आइडेंटिटी के साथ गेम्स की वर्चुअल वर्ल्ड में एंटर करते हैं और फिर हम उस वर्चुअल वर्ल्ड में जीते हैं। वहां हम अपने दोस्तों के साथ एनिमी को ढूंढते हैं, उनका पीछा करते हैं, उन पे गोली चलाते हैं। पर गेम्स में हम वर्चुअल वर्ल्ड में एंटर नहीं कर सकते, बस हम अपना वर्चुअल कैरेक्टर के साथ गेम का मजा ले सकते हैं। पर Metaverse में हम वर्चुअल वर्ल्ड में अपनी वर्चुअल आइडेंटिटी के साथ डिजिटल वर्ल्ड में एंटर कर सकते हैं।
This video uploaded by Factvolt.